Tpoint और आज का हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है Union in C. Union इससे पहले हमने पढ़ा Structure क्या है, फिर हमने पढ़ा <clears throat> Structure के वेरिएबल को एक्सेस कैसे करते हैं, फिर हमने पढ़ा Structure का एक प्रोग्राम देखा, फिर हमने Structure एरे ऑफ Structure देखा। तो वो सारी चीज होने के बाद अब हम लोग पढ़ रहे हैं Union. तो एरे Structure तो अब हमने पढ़ लिया, तो Union क्या है, तो let's start. तो Union की डेफिनेशन देखते हैं। Union are conceptually similar to Structure, जैसा Structure है बिल्कुल Union भी बिल्कुल वैसा है। That is the syntax to declare define union is also similar to that of Structure. तो Structure और Union दोनों सेम है, तो फिर डिफरेंस क्या है? जब दोनों सेम ही है तो फिर डिफरेंस क्या है? Excuse me, the only difference in the terms of storage. Structure और Union में सिर्फ स्टोरेज का डिफरेंस है, बाकी कोई डिफरेंस नहीं है। सिर्फ लिखने में हमारा कोई भी डिफरेंस नहीं आएगा, बस Structure की जगह स्ट्रक्ट लिखते हैं, Union की जगह Union लिखेंगे, बट लेकिन कहां डिफरेंस आएगा? स्टोरेज में। In Structure each member has its own storage. Structure की बात करें तो हर मेंबर का अपना खुद का एक स्टोरेज होता है, whereas all member of union uses single shared memory, जबकि Union में हर मेंबर एक सेम मेमोरी को शेयर करता है, which is equal to the size of largest data member. इसका क्या मतलब हुआ, ध्यान से देखिए। अब अगर मैं Structure की बात करूं तो अब जैसे ही मैं इसका ई बनाऊंगा वेरिएबल, तो जैसे मैं ई वेरिएबल बनाऊंगा जो अभी तक मैं आपको समझाता आ रहा हूं, तो दो डब्बे बन जाएंगे, एक रिप्रेजेंट करेगा एक्स को, एक रिप्रेजेंट करेगा वाई को, और एक्स अगर कैरेक्टर है तो एक बाइट लेगा, फ्लोट अगर वाई अगर फ्लोट है तो चार बाइट लेगा, तो टोटल इसका साइज आ गया पांच बाइट। Union में क्या होगा, Union, अब देखो Union में सेम चीज कर रहा हूं मैं, Union यहां पे स्ट्रक्ट लगा रहा हूं, यहां पे Union लगा रहा हूं, नाम सेम है, सब कुछ सेम है। Union में क्या होगा, इंस्टेड ऑफ क्रिएटिंग अलग अलग बॉक्सेस, वो ई नाम का सिर्फ एक ही बॉक्स बनाएगा, और दोनों का ही नाम या तो आप एक्स बोलते हैं या तो वाई, लेकिन बॉक्स का ना, बॉक्स का जो शेप है वो सेम ही होगा, मतलब बॉक्स का जो स्टोरेज कैपेसिटी है वो उसमें डिफरेंस आएगा। डिफरेंस क्या आएगा, इसमें एक और चार अलग अलग, एक बाइट, चार बाइट, पांच बाइट टोटल बन रहा था। यहां पे मैक्सिमम का साइज लेगा, मैक्सिमम कितना है फ्लोट, चार, तो इसका साइज होगा चार बाइट। तो ये डिफरेंस है Structure और Union में। तो Structure अपने मेंबर का टोटल साइज लेता है, Union अपने मेंबर के लिए सिर्फ एक ही ब्लॉक बनाएगा, लेकिन कौन सा ब्लॉक बनाएगा जो उसके मेंबर में सबसे हाईएस्ट है। तो अगर आप ध्यान से देखें तो Structure में ई में अलग एक्स के लिए बना था, वाई के लिए अलग बना था, लेकिन Union में सब दोनों के लिए सेम बना। इसको आप एक्स बोले चाहे वाई बोले, बात सेम ही है, यहाँ पे मेमोरी शेयर होगा, ठीक है। तो ये टोटल बाइट फाइव बाइट ले रहा था जो मैंने यहाँ पे लिखा फाइव बाइट, ये कितने बाइट ले रहा फोर बाइट जो मैंने यहाँ पे लिखा। Allocate storage equal to the largest one, ये मैंने आपको बताया कि चार बाइट लेगा, एक बाइट नहीं लेगा क्योंकि लार्जेस्ट फ्लोट है तो चार बाइट लेगा। Fine, okay. This implies that although union may contain many members of different types, union में भी बहुत सारे members होंगे, same बिल्कुल different members होंगे, जैसे structure is a collection of different data type, union भी is a collection of different data type, but तो this implies although union may contain many members of different type, it cannot handle all member at the same time. तो इसका ये मतलब है ये सबको एक बार same time में handle नहीं कर सकता, जबकि Structure आपका अलग अलग हैंडल कर रहा था, यहाँ पे हमने टू कर दिया, यहाँ पे थ्री डाल दिया। तो अगर मैं इसको इनिशियलाइज कर दूं, जैसे मैंने लिखा e is equal to two comma three, तो यहाँ पे क्या होगा, टू यहाँ पे आ गया थ्री, लेकिन यहाँ पे अगर मैं इनिशियलाइज करूंगा टू कॉमा थ्री तो ये एरर आ जाएगी, क्योंकि एक बार में वो एक ही चीज इनिशियलाइज कर पाएगा, या तो टू या तो थ्री। तो एक चीज और समझ में आती है कि Structure के वेरिएबल को इनिशियलाइज कर सकते हैं, Union के मेंबर को इनिशियलाइज नहीं कर सकते। तो वही बोल रहा है यहाँ पे, This implies that although union may contain many member of different type, it cannot handle, भले ही इसमें अलग-अलग मेंबर होंगे, but it cannot handle all member at the same time. A union is declared using keyword union. Union को union से हम लोग डिक्लेयर करते हैं, जबकि Structure को struct से डिक्लेयर करते हैं। फाइन, आगे बढ़ते हैं। The following C pro, C program both X and Y share the same location. अब देखो ध्यान से, जैसे मैंने आपको बताया Union हमने एक टेस्ट बनाया, यहाँ पे दो वेरिएबल बनाए, बना लिया, मेन के अंदर गए, हमने Union टेस्ट का एक वेरिएबल बना लिया, Union टेस्ट है जैसे Structure का बनाते थे वैसे टी, लेकिन अब यहाँ पे टी एक ही बॉक्स होगा और इस बॉक्स में का दोनों का नाम एक्स और वाई होगा, ये भी चार बाइट का, ये भी चार बाइट का, दोनों ये भी चार बाइट का ही होगा क्योंकि मैक्सिमम साइज चार बाइट ही है। अब मैंने क्या किया, मैंने टी के एक्स में, टी के एक्स में टू डाल दिया, उसने यहाँ पे टू डाल दिया, तो T Y also gets the value two. तो अब मैं एक्स बोलूं चाहे वाई बोलूं, दोनों की वैल्यू टू ही है। अगर मैं प्रिंट करूं टी एक्स और टी वाई तो आपको आंसर आएगा टू और टू, क्योंकि दोनों के डब्बे के अंदर दोनों एक ही डब्बे को रिप्रेजेंट कर रहे हो तो टू ए टू। अब मैंने टी डॉट वाई, अब टी के वाई को, भाई टी एक्स बोलो चाहे आप टी वाई बोलो, बात है कि टी वाई में दस डाल दिया, तो यहां से इसको हटा के यहां पे उसने टेन डाल दिया। अब मैं टी एक्स और टी वाई को प्रिंट कराऊंगा तो अब दोनों में दस दस प्रिंट करेगा। तो ये आपको समझ में आ जाना चाहिए कि जो मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। तो अब आपको ये बात समझ में आ जानी चाहिए कि अब अगर अब मैं प्रिंट करूंगा तो ये भी टेन टेन प्रिंट करेगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि Union एक ही ब्लॉक बनाता है और सारे जितने भी मेंबर है सब उसी ब्लॉक को शेयर करते हैं। फाइन, आगे बढ़ते हैं। The following C program shows size of union. अब Union का साइज देखते हैं। अब हमने क्या किया, एक यहाँ पे Union बनाया जिसके अंदर दो डब्बे हैं, दो मेंबर्स है एक्स और वाई, दोनों ही कि, किस टाइप के हैं, इंटीजर टाइप के, तो इसका भी चार बाइट, इसका भी चार बाइट, लेकिन साइज वो क्या लेगा, मैक्सिमम वाले का, तो वो हो गया चार बाइट। अब यहाँ पे टेस्ट टू एक Union बनाया, ये भी एक्स, ये भी, ये एक्स और ये वाई, तो ये एक बाइट है और ये चार बाइट है, तो मैक्सिमम क्या है चार बाइट, तो ये भी चार बाइट ही लेगा, ठीक है। अब इसमें आओ, ये एरे इसने बनाया इंटीजर का, इंटीजर का एरे, इंटीजर चार बाइट का है लेकिन दस ले रहा है, तो ये हो गया टोटल चालीस और ये हो गया कैरेक्टर एक, तो चालीस और एक में कौन सा बड़ा है चालीस, तो इसका साइज हो गया चालीस बाइट। तो हमने तीन यहाँ पे Union बनाए, टेस्ट वन नाम से, टेस्ट टू नाम से, टेस्ट थ्री नाम से। अब और तीनों के वेरिएबल बनाए, एक का वेरिएबल बनाया टी वन, एक का वेरिएबल बनाया टी टू और एक का वेरिएबल बनाया टी थ्री। अब मैं प्रिंट करा रहा हूं size of test one, size of test two, size of test three, ये मैं प्रिंट करा रहा हूं। अब साइज ऑफ हमें क्या देता है, साइज देता है। साइज ऑफ एक हमें ऑपरेटर है जो हमें वेरिएबल का साइज देता है या डेटा टाइप का साइज देता है। तो size of T one, T one किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, इसको, और इसको जब रिप्रेजेंट कर रहा है, मैंने अभी भी बताया इसका साइज मैक्सिमम कितना है, चार बाइट, तो देखो ये आंसर चार आ रहा है। Size of T two, T two किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, इसको, और इसका साइज कितना है मैक्सिमम चार बाइट, तो देखो आंसर चार बाइट आ रहा है। और size of T three, T three किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, इसको, और इसका साइज कितना है चालीस बाइट, तो देखो you are getting answer चालीस। फाइन, तो अब आपको ये बात समझ में आ रही होगी कि Structure और Union दोनों में अब आपको किस किस तरीके से आंसर मिल रहा है। तो एट लास्ट मैं आपसे बोलूंगा thank you so much for watching Java T Point. Please like, subscribe and share the channel. Thank you, thank you so much, thank you very much.